वैज्ञानिक पत्रिका नेचर में प्रकाशित एक हालिया अध्ययन में जहाजों पर उपयोग के लिए एक नए प्रकार की पोर्टेबल ऑप्टिकल परमाणु घड़ी प्रस्तुत की गई है और यह नई आयोडीन घड़ी प्रयोगशाला में इस्तेमाल की जाने वाली ऑप्टिकल परमाणु घड़ी जितनी सटीक नहीं है, लेकिन यह अधिक पोर्टेबल और टिकाऊ है। यह हर 9.1 मिलियन बरस में एक सेकंड प्राप्त या फिर खो देती है। आखिर ये परमाणु घड़ी होती क्या है और इनकी प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, परमाणु घड़ियों के काम क्या रहते हैं, कार्य क्या रहते हैं, और आप देखते हैं कि ऑप्टिकल परमाणु घड़ियां क्या हैं और ऑप्टिकल परमाणु घड़ियों के अनुप्रयोग क्या होते हैं, इन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। परमाणु घड़ी एक ऐसी घड़ी है जो अपनी असाधारण सटीकता के लिए जानी जाती है और साथ ही परमाणुओं की विशिष्ट अनुनाद आवृत्तियों और आमतौर पर सीजियम अथवा रूबिडियम के उपयोग से संचालित होती है। इसका आविष्कार लुइस एसन ने वर्ष 1955 में किया था। वर्तमान में भारत में परमाणु घड़ियां अहमदाबाद एवं फरीदाबाद में संचालित हो रही हैं। इसकी प्रमुख विशेषताओं की बात करें तो परमाणु घड़ियां पारंपरिक घड़ियों की तुलना में कहीं अधिक सटीक होती हैं, क्योंकि परमाणु दोलनों की आवृत्ति बहुत अधिक होती है और वे कहीं अधिक स्थिर होती हैं। परमाणु घड़ियां बहुत सटीक होती हैं। पारंपरिक परमाणु घड़ियां 300 मिलियन वर्षों में एक सेकंड कम करती हैं या अधिक प्राप्त करती हैं, जबकि ऑप्टिकल परमाणु घड़ियां 300 मिलियन वर्षों तक इस सटीकता को बनाए रख सकती हैं। सीजियम परमाणु घड़ी हर 1.4 मिलियन वर्षों में एक सेकंड कम करती हैं या प्राप्त करती हैं। परमाणु घड़ियों के कार्यों की बात करें तो सीजियम परमाणु घड़ी सीएस परमाणुओं को उच्च ऊर्जा स्तर पर स्थानांतरित करके कार्य करती हैं, जो माइक्रोवेव विकिरण की आवृत्ति और सेकंड में समय के मापन से जुड़ा हुआ है। और इस प्रक्रिया में सीएस परमाणुओं को एक गुहा में रखा जाता है और एक विशिष्ट आवृत्ति के साथ माइक्रोवेव विकिरण को उनकी ओर निर्देशित किया जाता है, जबकि विकिरण की आवृत्ति सीएस परमाणुओं के ऊर्जा संक्रमण से समानता रखती है, तो यह एक अनुनाद की स्थिति बनाती है और सीएस परमाणु इस विकिरण को अवशोषित करते हैं और उच्च ऊर्जा अवस्था में चल जाते हैं। और यह संक्रमण ठीक उसी समय होता है जब आप देखिए विकिरण की आवृत्ति नौ कितना, अब जोड़ लीजिए, देख लीजिए, नौ एक सौ बानवे छह सौ इकतीस सात सौ सत्तर हर्ट्ज होती है।
ये तो आप देखिए अरब में चला जाता है, उन्नीस, नौ अरब उन्नीस करोड़ छब्बीस लाख इकतीस हजार सात सौ सत्तर हर्ट्ज हो जाती है। इसका अर्थ है कि जब सी एस एक सौ तैंतीस परमाणु अपने ऊर्जा स्तरों के बीच नौ अरब उन्नीस करोड़ छब्बीस लाख इकतीस हजार सात सौ सत्तर दोलनों से गुजरता है तो एक सेकंड बीत जाता है। और परमाणु घड़ियों की परिशुद्धता एक ऐसी प्रणाली के माध्यम से प्राप्त की जाती है जो अनुनाद आवृत्ति में किसी भी विचलन को प्राप्त ज्ञात कर सकती है तथा अनुनाद को बनाए रखने के लिए इसे माइक्रोवेव विकिरण में समायोजन कर लेती है। ऑप्टिकल परमाणु घड़ियां, तो इनकी सटीकता परमाणु घड़ियों से बेहतर होती है और इन घड़ियों में परमाणु संक्रमणों को उत्तेजित करने के लिए लेजर का उपयोग किया जाता है, जिससे अत्यधिक सुसंगत प्रकाश उत्पन्न होते हैं। होने के साथ उत्सर्जित सभी प्रकाश तरंगों की आवृत्ति समान तथा तरंगदैर्ध्य स्थिर होते हैं। यह परमाणु घड़ी से निम्न कारणों से भिन्न है। और उच्च परिचालन आवृत्ति, तो ऑप्टिकल परमाणु घड़ियां उच्च आवृत्तियों पर संचालित होती हैं, जिससे ये पारंपरिक परमाणु घड़ियों की तुलना में किसी निश्चित समय सीमा में अधिक दोलन पूरा कर सकती हैं। और निश्चित समय अवधि में अधिक दोलन के कारण इनके द्वारा समय की निम्न वृद्धि को अधिक सटीकता से मापा जा सकता है। और संकीर्ण लाइन विड्थ, इनमें बहुत संकीर्ण लाइन विड्थ होती है जिस पर परमाणु संक्रमण होता है और संकीर्ण लाइन विड्थ से ऑप्टिकल प्रकाश की आवृत्ति को सटीक रूप से ट्यून करना सरल होता है। साथ ही इससे अधिक सटीकता के साथ समय का मापन भी होता है। संकीर्ण लाइन विड्थ तथा स्थिर ऑप्टिकल संक्रमण जैसे गुणों के कारण स्ट्रोंटियम नामक तत्व का उपयोग आमतौर पर ऑप्टिकल परमाणु घड़ियों में किया जाता है। देखिए बात करें ऑप्टिकल परमाणु घड़ियों के अनुप्रयोग की, तो आत्मनिर्भरता और राष्ट्रीय सुरक्षा। तो आप देखिए भारत की विदेश और विशेष तौर पर अमेरिका की परमाणु घड़ियों पर निर्भरता संघर्ष के समय एन ए भी आई सी भारतीय जी पी एस जैसे महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के लिए जोखिम उत्पन्न कर सकता है। परमाणु घड़ियों को के को देशज रूप से निर्मित करने से स्वतंत्र समय निर्धारण होगा, जिससे राष्ट्रीय सुरक्षा सुदृढ़ होगी। और अधिक सटीकता और विश्वसनीयता, परमाणु घड़ियां समृद्ध विषय में अन्य परंपरागत विधियों की अपेक्षा कहीं अधिक सटीकता प्रदान करती हैं। उनका नियोजन संपूर्ण देश में करके भारत सभी डिजिटल उपकरणों को भारतीय मानक समय के साथ समक्रमिक एक ही समय में होना कर सकता है और जिससे एक एकीकृत और अत्यधिक सटीक समय संदर्भ सुनिश्चित होता है। विकासिक ऑप्टिकल परमाणु घड़ियों के माध्यम से समय को समक्रमिक करने से विभिन्न क्षेत्रों का लाभ होगा। दूरसंचार, तो सटीक समय निर्धारण से त्रुटियां कम होती हैं और संचार नेटवर्क में निर्बाध डेटा अंतरण की सुविधा मिलती है। वित्तीय प्रणाली, तो वित्तीय लेन देन विशेष रूप से बार बार होने वाले व्यापार के लिए सटीक टाइम स्टैम्प धोखाधड़ी से सुरक्षा प्रदान करते हैं। साइबर सुरक्षा, तो परमाणु घड़ियां लेन देन के लिए टाइम स्टैंप की सटीकता सुनिश्चित करके भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, जो धोखाधड़ी की रोकथाम करने, डेटा की अखंडता को बनाए रखने और साइबर सुरक्षा उपयोगों को बढ़ा बढ़ाने में सहायता करती हैं। महत्वपूर्ण अवसंरचना और पावर ग्रिड, परमाणु घड़ियां पावर ग्रिड परिवहन प्रणालियों और आपातकालीन सेवाओं सहित महत्वपूर्ण अवसंरचना को समक्रमित करने में करने में महत्व अहम भूमिका निभाती हैं। देख रहे हो? तो इस तरह से आप देखिए इसके परमाणु ऑप्टिकल परमाणु घड़ियों के ये अनुपयोग हो गए। एक सामान्य जानकारी इस तरह के टॉपिक में जरूर रखा करिएगा। अगर आप लोग स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, किसी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो कई बार इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं।